नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ग्यानलों में आज हम सौलू करेंगे कुश्चन नमबर 7 तो चलिए इसमें देख लेते हैं हमें क्या गिवन है ABC जे ट्रेंगल तो ABC हमें एक ट्रेंगल दी गई है right angle that C, C पर right angle है यहनिके एक right angle triangle दी गई है तो यहांपर बना लेते हैं एक triangle और यहाँ पर ये A है ये B है ये C है क्यूंकि C पर हमें right angle दी गए है 90 degree angle दी गए है कॉश्चन में given है a line through the midpoint M अभे एक midpoint M दिया गया है of hypotenuse AB this AB का एक midpoint है मान लिजिए ये midpoint मान लेते है M तो ये दिया गया है and parallel to BC BC के parallel हम एक line लगाएंगे जो एक line जाएगी इस M से तो हम एक line लगा लेते हैं ये BC है तो इसके parallel ये line जाएगे जो की AC को D पर cut करेगी तो ये सारा कुछ question में दिया गया है अब हमें बताना है कि D is the midpoint of AC अब देखिए हमने पहले एक theorem पड़ी थी अगर मान लीजिए ये triangle है और एक side के midpoint से आगे की तरफ line जा रही है और आगे cut कर रही है अगर इसको हम आगे की तरफ ले जाएंगे यानि कि यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि अगर M midpoint है AB का और M D parallel BC के B है ये पहले हमने एक theorem पड़ी थी तो ये जो आगे जाकर इसको cut करेगी फिर इसको आगे और बढ़ा सकते हैं यानि कि ये जो D होगा जैसे M AB का midpoint है इसी तरह से D जो है AC का midpoint होगा तो यहाँ पर कह सकते हैं तो यहाँ तो पहली theorem से ही हमारा प्रूव हो जाता है यहाँ पर आप लिखेंगे कि M जो है वो क्या है वो है midpoint किसका AB का और ये जो MD है वो किसके parallel है BC के ये चीज़ें given है तो M से जब आगे की तरफ line बढ़ाएंगे तो यहाँ पर करेगी तो ये जो D है AC का भी midpoint होगा तो यहाँ से प्रूव हो जाएगा दूसरा MD perpendicular to AC अब ये धियान रखना है कि यहाँ इसका मतलब क्या है AD equal to DC है क्योंकि D जो है AC का midpoint है ये भी आप कह सकते हैं अब MD perpendicular to ये जो MD है इस AC के perpendicular हमें बताने है तो यहाँ पर हम इसको प्रूव करते हैं तो MD parallel BC हमें दिया गया है और यहाँ पर देखिए जो ये अंगल है ADM ये वाला अंगल देखें ADCM ये वाला और ACB ये अंगल देखें तो ये बराबर होंगे क्योंकि एक ही line पर है तो corresponding angle हो गए तो यहाँ पर लिखे लेते हैं जो angle ADM है वो angle ACB के बराबर होगा क्यों? क्योंकि ये क्या है? corresponding angles है तो यहाँ पर लिखे लेते हैं ये है corresponding angles एक ही line के उपर हमें angle मिल रहे हैं इसी line के उपर ये और ये चाहिए कहीं पर भी ले ले लें तो वो same ही मिलेगा और जो ADM है ये angle होगा कितने का भी है? अगर 90 degree का है तो ये भी 90 degree का होगा इतना clear है? अगर ये यानि कि 90 degree का था तो ये भी 90 degree का होगा तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते है? ADM जो है वो हमारे पस 90 degree का आ जाएगा क्योंकि A, C, B पहले ही है में right angle at C C पर 90 degree था तो ADM 90 degree हो गया और अगर हम दो angle का जोड लें किस-किस का एक तो ये उपर वाला angle और एक ये नीचे वाला angle तो ये total angle कितने का होगा? 180 degree का किसी भी horizontal line पर ये पूरा angle 180 degree का होता है तो यहाँ पर अगर हम ये लिख दें angle ADM plus angle CDM तो वो किसके बराबर होगा? 180 degree के ADM और CDM 180 degree के बराबर होगा ADM हमारे पास 90 degree है यानि कि जो angle CDM है वो कितने का आ गया? ये तो हमारे पास 90 degree है तो वो उस तरफ चला जाएगा तो 100C में से 90 को माइनस कर देंगा तो ये 90 degree है यानि कि ये angle भी 90 degree है अगर एक line पे उस तरफ भी 90 degree हो इस तरफ भी 90 degree हो तो ये तो perpendicular हो गया MD perpendicular AC हो गया इसका मतलब क्या है? MD perpendicular AC हो गया यानि कि ये जो है ये CM equal to AM ये बताना है और half AB के बताना है तो अब देखिए M तो midpoint है ही AB का ये हमें given है ये चीज याद रखनी है यहाँ पर हम दो triangle ले लेते हैं एक तो triangle ले लेते हैं AMD और एक triangle ले लेते हैं CMD AMD ये वल triangle और CMD ये वल triangle ले ले अब हमने देखा ये angle और ये angle दोनों बराबर हैं तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि जो angle ADM है और angle CDM है ये तो बराबर है क्यों 90 degree के हैं MD और MD इन दोनों में common है तो ये आ गया उसके बाद AD जो है DC के बराबर है ये भी हमने यहाँ पर ये निकाला था देखिए तो यहाँ पर आगया AD इकवल टो DC के बराबर अब यहाँ पर देखें angle side side criteria से तो ये दोनों triangle concurrence हो जाती है अगर दोनों triangle concurrence हो जाती है तो ये जो AM है CM के बराबर लिख सकते हैं तो यहाँ पर AM जो है CM के बराबर लिख सकते हैं M जो है middle point of AB है यानि कि AM अगर CM के बराबर है तो AM को हम half AB भी तो लिख सकते हैं AM equal to CM equal to half AB इसको लिख सकते हैं और यही चीज़ तो हमें प्रूव करने थे यह वाली तो इस तरह से इस question को हम solo करेंगे तो यह 8th chapter हमारा complete हो गया है 9th chapter आगे करेंगे तो यह basic आपको clear करते चलने हैं तो thank you वीडियो देखने के लिए और इसी तरह की वीडियो के लिए आप हमारे channel ग्यानलों पर हमें subscribe कर सकते हैं धन्यवाद